खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।
नमस्कार, मैं हूं प्रवीण, आप देख रहे हैं India Time24news। कल देश के सबसे बड़े अस्पताल AIIMS की एक इमारत में आग लगने से अफरा तफरी मच गई, जिसके बाद कई नए बड़े खुलासे हो रहे हैं। फायर डिपार्टमेंट का कहना है कि AIIMS की जिस इमारत में आग लगी थी उसके पास NOC तक नहीं है। आइए देखते हैं हमारी ये रिपोर्ट। दिल्ली fire अधिकारियों के मुताबिक AIIMS के टीचिंग ब्लॉक में शनिवार को भयानक आग लगी थी। उस ब्लॉक के पास नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट तक नहीं है। यह बिल्डिंग काफ़ी पुरानी है। नियमों के मुताबिक हर तीन साल में fire NOC लेना अनिवार्य होता है और हर साल fire NOC सर्टिफाइड होता है, जो AIIMS ने नहीं कराई। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने रविवार को सुबह घटनास्थल पर जाकर हालात का जायजा लिया। उनके साथ AIIMS के डायरेक्टर और वरिष्ठ फैकल्टी मेंबर भी थे। AIIMS प्रशासन ने इस मामले की आंतरिक जांच शुरू कर दी है। AIIMS ने एक बयान में कहा है कि उसके पास आग से बचाव का रेगुलर सिस्टम है और 24 घंटे अग्निशमक कर्मी तैनात रहते हैं। हालात पर विचार करने के लिए AIIMS के डायरेक्टर ने सभी डिपार्टमेंट प्रमुखों के साथ एक बैठक की है। AIIMS की इमारत में लगी भयंकर आग पर समय रहते काबू पा लिया गया, जिससे कोई भी व्यक्ति हताहत नहीं हुआ। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने भी AIIMS hospital का जायजा लिया और उसके बाद अरविंद केजरीवाल ने ट्वीट करके AIIMS प्रशासन की तारीफ की। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने ट्वीट किया कि मैं आज AIIMS में उस जगह गया जहां कल आग लगी थी। सौभाग्य से AIIMS प्रशासन की त्वरित कार्रवाई से कोई व्यक्ति हताहत नहीं हुआ। दिल्ली के अग्निशमन विभाग के लोगों ने भी आग को काबू करने के लिए जमकर मेहनत की। आग के कारणों का पता लगाने के लिए जांच चल रही है। इस बीच AIIMS की आग पर केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री अश्विनी चौबे ने कहा कि मरीजों को कोई समस्या नहीं हो रही है। जिन मरीजों को शिफ्ट किया गया था वो वापस अपने वार्ड में पहुंच गए हैं। नुकसान काफी ज्यादा हुआ है, मशीनें और दूसरे सामान जल गए हैं। उन्होंने कहा कि कितना नुकसान हुआ है उसका आकलन किया जा रहा है। शॉर्ट सर्किट की वजह से AIIMS की इमारत में लगी आग से कई सारे सवाल खड़े हो रहे हैं, जैसे देश के सबसे बड़े संस्थान में आग लग कैसे गई। और इसके साथ ही दूसरा सवाल ये खड़ा हो रहा है, अगर fire कंट्रोलिंग टीम मुस्तैद थी तो आग दूसरे माले से पांचवें माले तक कैसे पहुंच गई। AIIMS प्रशासन ने अज्ञात लोगों के खिलाफ आईपीसी 336 और आईपीसी 436 के तहत मामला दर्ज किया है और पुलिस जांच कर रही है। दिल्ली fire सर्विस के डायरेक्टर विपिन कैंटल ने बताया कि AIIMS के टीचिंग ब्लॉक में ओपीडी और न्यूरोलॉजी ब्लॉक भी है। ओपीडी ब्लॉक में ज़्यादा मरीज नहीं थे, लेकिन उसके साथ वाले ब्लॉक में 13 मरीजों को रेस्क्यू किया गया और 7 मरीज वेंटिलेटर पर थे जिन्हें शिफ्ट किया गया। वेंटिलेटर शाफ्ट की वजह से आग अंदर ही अंदर ऊपर की तरफ फैल गई। तो आप समझ सकते हैं कि देश के सबसे बड़े hospital में कितनी बड़ी लापरवाही बरती जा रही है, जिसके चलते इस तरह के हादसे हो रहे हैं। इस खबर में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Indiatime24news। नमस्कार।
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।